नमस्कार दोस्तों बसंत पंचमी की धेर सारी शुब कामनाओं के साथ आज रप्रस्तोत हूँ आपके सामने मेरे सभी विध्यारतियों को, सभी शिक्षगरणों को सभी को धेर सारी बसंत पंचमी की शुब कामना है जैसा कि हम सब जानते हैं पसंथ पंचमी के दिन अपनी सारी किताबे बच्पन में आपको याद होगा या जो मेरे स्टुडेंट्स है वो लो क्या यूजवली अगर आपको नहीं पता तो बताते हैं कि हम सारी जो गुप से हो माता सरसती जी के सामने रख दिया करते थे और हम बहुत खुश होते थे रिजन इस दाए कि आज हमें पढ़ाई नहीं करनी है आज हम एकदम फ्री हैं वी कें डू अधर थिंग अधर देन स्टुडिज वी कें इंज्वय आवर डे ठीक है और इसकी मैं स्टोरी सुनाना चाहती में खासे आप सब को आल्रेडी पता होगा कि अधर इसकी क्या स्टोरी है इस दिन जो ब्रह्मा जी विष्णु जी महेज जब यह विश्व बना पूरी दुनिया संसार बना पृत्वी बनी तो जो प्रित्वी उस पे बहुत ही सूना-सूना सा बहुत ही शांती लग रहे थी ठीक है शांती में एक दूलतो होती ही है ठी फिर दुर्गामा को याद किया गया और दुर्गामा वहां पर प्रकट ही उन्होंने क्या किया सरसती जी को वहां पर प्रकट किया जैसे ही सरसाथी जी वहां पर आई सरगम बजने लगी जो सभी प्रानी थे विशों में जितने भी लोग थे उनकी आवाज आ गई ठीक है और फसने लहला आने लगी मतलब पुरा संगीत बजने लगा तो यू कैन अडरस्टें कि जो म्यूजिक हम सब को कितना जाद अच्छा हो जाता है one incident I want to share मुझे किया ना बहुत साल पले है when I am doing my graduation I was doing my graduation तो फिवर हो गया था जो भी चिकनगुनिया वाला पता हो गया तो that time अचानक से कि आवा रेडियो पर मेरा फेवरेट सॉंग बजने लगा जैसे ही मेरा फेवरेट सॉंग स्टार्ट हुआ वैसे ही I just and I dance क करना स्रार्ट होगा and serious से आपको बतारी मुझे याद भी नहीं था कि मुझे फीवर भी था actually fever उस पत्पी था so that is all about the psychology sometimes कि मेरा फीवर actually वह physical था लेकिन जो mentally जो मैंने उसने music सुना music ने मेरे मून को पूरा ही change कर दिया आपका दिन बहुत ही अच्छा हो शुब हो आपकी लाइफ बहुत अच्छी हो और इस occasion पर मैं छोटा सा धुन जो है वह कुंगो नाना चाहूंगी शायद मेरे स्टूनें से शायद इए गाना सुना होगा और basically भवरे से related क्योंकि बसंत हैं तितलियां भवरे सब अभी बगीचे में नाजवे होंगे पीले पीले फ्लांस आज के दिन पीले बस्त्र पहने जाते हैं वेखाल से आप सब को पता होगा माता सरसती जी को प्रसंद करने के लिए और I think मा को हर को प्रसंद करना चाहेगा क्योंकि आप जानते हैं कि जो विद्यादान होता है वो बहुत बड़ा दान होता है ओके, so this music dedicated to all of you. भावरा, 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 धन्यवाद.